गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope all are very good. Today is twelfth of January और डे है वेंसडे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सर्कल। uh, सर्कल के बारे में डिस्कस करेंगे, क्या होता है सर्कल, क्या होता है radius, क्या होता है diameter और circumference क्या होता है, कैसे जब हम लोग circumference निकालते हैं, वो सभी जो वो सर्के, सर्कल के बारे में सब कुछ जो वो डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। और सर्कल जो वो अगर आपने आज जो वो अच्छे से सीख लिया तो जो वो आपको आगे वाली क्लासेस में भी जो वो सर्कल के बारे में थोड़ा सा और पढ़ने को मिलेगा। वैसे वैसे जैसे जैसे आप आगे वाली क्लासेस में जाते जाओगे वैसे वैसे आप सर्कल के बारे में थोड़ा थोड़ा और एडवांस चीज़ें जो वो सीखते जाओगे। तो इसलिए जो बिल्कुल बेसिक सा आज जो वो टॉपिक होने वाला है सर्कल के बारे में बिल्कुल अच्छे से समझना है। जैसे हमने पिछले कल जो वो क्लोज्ड फिगर के बारे में डिस्कस किया, क्लोज्ड फिगर में जो वो हमने डिस्कस किया पहले जो वो सर्कल सॉरी ट्राइंगल के बारे में, फिर जो वो क्वाड्रिलेटरल के बारे में डिस्कस किया, क्वाड्रिलेटरल में हमने जो वो स्क्वायर के बारे में डिस्कस किया, रेक्टेंगल के बारे में डिस्कस किया। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आ, सबसे पहले सर्कल के बारे में देखते हैं, सर्कल में क्या क्या होता है, ठीक है, क्या क्या हमें जो वो पता होना चाहिए। फिर जो वो हम लोग एक्सरसाइज 11.2 का फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको आ, सर्कल दिखाई दे रहा होगा। आ, इसके बीच में लिखा है पी, इसके बीच में देखिए क्या लिखा है, पी लिखा है इसके बीच में। इस पी का क्या मतलब होता है, ये जो पी है बीच में जो वो जैसे आपने जो वो कंपास देखा होगा, प्रकार जिसको बोलते हैं, ठीक है, कंपास की जो नीडल होती है, ठीक है, कंपास की जो नीडल होती है उसको वहाँ पे जहाँ पे उसकी नीडल होती है वहाँ पे सेंटर होता है। ठीक है, जैसे मान लो यहाँ जैसे रखा, फिर जो वो ऐसे ऐसे सर्कल लगा लिया। ठीक है, अब इसकी जो ए बाउंड्री है, ठीक है, ये जो बाउंड्री मैं बना रहा हूँ, ठीक है, इस बाउंड्री को जो वो हम लोग circumference बोलते हैं। अब आपने जो वो पहले पढ़ा है कि आ, कल भी मैंने बताया था वैसे कि बाकी सभी फिगर्स में जो वो बाकी सभी शेप में जो वो पेरीमीटर बोलेंगे बाउंड्री को, लेकिन सर्कल में जो वो circumference बोलेंगे। ठीक है, तो ये जो बाहर से यहाँ से जो वो यहाँ तक फिर से जो वो जैसे मैं ऐसे ऐसे चला क्लॉकवाइज, तो फिर से मैं अपनी जगह पर पहुँच गया, तो यहाँ से यहाँ तक जितनी भी इसकी लेंथ है वो जो वो बाउंड्री कहलाएगी, वो जो वो इसकी बाउंड्री, और बाउंड्री को बोलेंगे circumference. तो दो चीजें अभी तक हमने डिस्कस किया, एक तो सेंटर जहाँ पे बिल्कुल नीडल होती है कंपास की, वहाँ पे सेंटर होता है। सेंटर को आप सी से डिनोट कर सकते हैं, ओ से डिनोट करते हैं, या पी से, जो मर्जी जिस मर्जी से डिनोट करिए। वैसे सेंटर जो वो सी से स्टार्ट होता है, C E N T R E centre, तो ज़्यादातर इसको जो वो सी से ही हम लोग डिनोट करते हैं। आ, आगे बात करते हैं radius की। radius क्या होता है, जैसे आ, यहाँ पे मैंने जो वो देखिए कि सेंटर, एक मिनट, या ये क्या हो रहा है, यस, इसको कैंसिल कर देते हैं।
हाँ ठीक है, देखिए तो यहाँ पे जो वो सेंटर है इसका, हाँ ठीक है, यहाँ पे जो वो इसका सेंटर है पी के पास, यहाँ पे इसका सेंटर मान लिया मैंने, तो सेंटर से बाउंड्री तक, अब बाउंड्री में कितने पॉइंट उसके, बाउंड्री पर तो बहुत सारे पॉइंट है, इन्फिनाइट है, नॉट डिफाइंड, ठीक है। तो सेंटर से अगर मैं बाउंड्री तक का किसी भी पॉइंट तक जो वो लाइन लगाऊँ उसको जो वो radius बोलते हैं। फिर से सुनिए, एक ये जो radius होता है वो एक लाइन सेगमेंट होता है, लाइन सेगमेंट के जो वो टू एंड पॉइंट होते हैं, ठीक है। तो the line segment joining the centre of the circle to any point on the circle is called radius of the circle, ठीक है। तो यहाँ पे सेंटर से जो वो आ, किसी भी पॉइंट तक, जैसे मैंने यहाँ पर एक पॉइंट लिया और यहाँ से सेंटर तक लाइन लगा ली, तो ए भी radius होगा और radius जो वो सभी जगह इक्वल होगा, ठीक है। कितने सारे radius बना सकते हैं, इनफाइनाइट radius बना सकते हो, क्योंकि आप जो वो सेंटर से जो वो बाउंड्री पर जो बाउंड्री पर इनफाइनाइट पॉइंट है, इनफाइनाइट का मतलब है बहुत सारे हैं, अनगिनत है, जिसकी गिनती ना हो उसके, इनफाइनाइट उसे बोलते हैं, ठीक है, नॉट डिफाइन. जैसे हम बोलते हैं कि एक से लेकर के आप कितना तक लिख सकते हैं, तो वो इनफाइनाइट है, हम लोग लिखते चले जाएँगे, वो खत्म ही नहीं होगा, ठीक है। तो वैसे ही जो वो यहाँ पे कितने सारे पॉइंट लगा सकते हो, इनफाइनाइट पॉइंट लगा सकते हो। तो वैसे ही जो वो आप वहाँ से इन, अगर इनफाइनाइट पॉइंट है तो इनफाइनाइट पॉइंट से जो वो कितने radius बना सकते हैं, तो इनफाइनाइट radius बना सकते हैं, ठीक है। तो radius को कैसे डिनोट करेंगे, जैसे मैंने जो वो यहाँ पे, जैसे यहाँ पे पी ले लिया था तो मैं पी ही ले रहा हूँ, ठीक है। अगर मैंने यहाँ पे जो वो एक पॉइंट लिया क्यू, ठीक है, तो ये जो पी से क्यू तक ये जो लाइन सेगमेंट बन रहा है, पी से क्यू तक लाइन सेगमेंट बन रहा है एक, ये जो वो हमारा radius है और radius को हम लोग स्मॉल are से डिनोट करते हैं, ठीक है। वैसे आगे जाकर के आप देखेंगे कि कैपिटल आर से भी डिनोट किया होगा, लेकिन वहाँ पे दो circle होंगे तो एक बड़ा circle होगा उसका कैपिटल आर ले लेंगे और छोटा circle होगा तो स्मॉल are ले लेंगे। वैसे आपने जो वो अभी तक फिलहाल के लिए जो आपने स्मॉल are से ही इसको डिनोट करना है। तो इसको बोलते हैं हिंदी में त्रिज्या और ए हो गया radius हमारा, ठीक है। आर मतलब radius, radius क्या होता है, सेंटर से बाउंड्री के किसी भी पॉइंट तक जो वो आप लाइन लगाओ, वो लाइन सेगमेंट जो वो क्या कहलाता है, radius कहलाता है। तो अभी तक हमने जो वो सेंटर की बात की, circumference की बात की और radius की बात की। अब बात करते हैं diameter की। diameter क्या होता है, अगर मैं जो वो एक लाइन सेगमेंट इसको बोला जा सकता है, ठीक है, लाइन सेगमेंट या लाइन लगाऊँ सेंटर से होती हुई पूरे यहाँ तक बाउंड्री टू बाउंड्री तक, बिल्कुल लाइन लाइन बिल्कुल सीधी होती है, जब मैं लाइन बोल रहा हूँ तो बिल्कुल स्ट्रेट होगी, ठीक है। तो अगर मैं सेंटर यहाँ पे है, देखिए सेंटर को मैंने सी मान लिया, यहाँ से एक पॉइंट ही मैंने यहाँ पे पी ले लिया और यहाँ पे क्यू ले लिया। अगर कोई लाइन जो वो सेंटर से होती हुई जाए और बिल्कुल इसके दो फिक्स्ड पॉइंट है, दो एंड पॉइंट है इसके, जैसे क्यू से पी तक, तो क्यू से पी तक क्या कहलाएगा, diameter कहलाएगा, ठीक है, diameter कहलाएगा। अब आपको एक रिलेशन यहाँ पे दिखाई देगा कि diameter और radius में क्या रिलेशन है। अब आपको पता है कि हमने जो वो अभी हमने बात की कि जो diameter जो radius होता है वो जो वो यहाँ पे होता है सेंटर से किसी पॉइंट तक, तो ये इसका मतलब है यहाँ तक तो आर है, ठीक है। अगर हम बात करें कि सी से अगर मैं क्यू तक देखूँ तो ए भी आर है, क्योंकि हमने अभी पहले बात की कि सेंटर से बाउंड्री तक पॉइंट, तो ये भी सेंटर से बाउंड्री तक पॉइंट है। बस इस लाइन को जो वो आगे तक बढ़ा दिया है और इसी पूरे को बोलेंगे diameter. इसका मतलब ये हुआ कि दो radius मिलकर जो वो एक diameter बना रहे हैं, दो radius मिलकर एक diameter बनाएँगे, वो बिल्कुल सीधी लाइन होनी चाहिए वो, ठीक है। दो radius मिलकर एक diameter बनेगा, मतलब कि दो radius का मतलब है टू आर इक्वल टू हमारे डी के बराबर आ गया, डी मतलब मीन्स diameter. तो diameter को मैंने कैपिटल डी से डिनोट कर, कर देता हूँ। diameter का मतलब यहाँ पे है टू आर, कुछ और कलर से मैं लिखता हूँ यहाँ पे, अच्छा नहीं लग रहा है थोड़ा। Two R equal to D, मतलब कि diameter अगर आपने निकालना है तो radius का डबल करना पड़ेगा। अगर आपको radius दिया है तो diameter निकालने के लिए आपको डबल करना पड़ेगा। जैसे मान लो यहाँ पे radius फाइव है तो ए भी ऑटोमेटिक फाइव ही होगा, क्योंकि radius तो सभी सेंटर से जो बाउंड्री तक इक्वल रहता है। तो इसका diameter कितना हो गया, पाँच यहाँ पे है और पाँच यहाँ पे है, पाँच पाँच कितना हो गया, दस हो गया, टेन सेंटीमीटर या मीटर जो भी दिया हो, टेन सेंटीमीटर जो इसका diameter है। अब आपको एक बात समझ में आ रही होगी यहाँ पे कि अगर हमारे पास diameter दिया है तो क्या करना है। तो देखिए अगर मेरे पास मान लो diameter दिया है, diameter दिया है मान लो सिक्सटीन सेंटीमीटर है पूरा, ठीक है, आ, तो यहाँ से यहाँ तक आधा होगा और आधा यहाँ से यहाँ तक होगा। इसका मतलब है इसका radius निकालने के लिए अगर हमारे पास diameter जो वो सिक्सटीन दिया है तो radius जो वो हाफ हो जाएगा, मतलब कि इसका आधा कर देंगे। आधा करने के लिए जो वो दो से डिवाइड कर देते हैं, अगर दो से डिवाइड किया तो यहाँ पे आ जाएगा एट, क्योंकि एट एट सिक्सटीन होता है, ठीक है। तो इसका radius कितना आ गया, एट आ गया, एट एट। आई होप आप समझ रहे होंगे कि कैसे जब हमने इसको आ, कैसे जब हमने diameter निकालना है, radius निकालना है। तो ये हमने बात की अभी सेंटर की, circumference की, diameter की बात की, radius की बात की, ठीक है। अब आ, बात करते हैं आर्क की, ठीक है। आर्क क्या होता है? आ, आर्क जो वो आपको जैसे यहाँ पे जो ये पॉइंट है पी, ठीक है, तो सेंटर है। आ, जैसे मैंने बाउंड्री पर एक पॉइंट ले लिया क्यू, ठीक है, और यहाँ पे एक और पॉइंट ले लिया मैंने आर, एक और पॉइंट मैं यहाँ पे ले रहा हूँ पी, ठीक है। तो यहाँ से पी से अगर मैं आर तक देखूँ तो ये जो वो मुझे एक कर्व जैसा दिखाई दे रहा है और इस कर्व को जो वो आर्क बोला जाएगा, ठीक है। अगर मैं मतलब इसी इस आर्क की ही बात करूँ, इस कर्व की बात करें, बाकी बाकियों को मैं छोड़ दूँ, ठीक है। तो पी से आर तक, पी से आर तक जो डिस्टेंस है, ठीक है, वो जो वो क्या कहलाएगा हमारा आर्क कहलाएगा। तो पी क्यू आर, इसमें जो वो तीन पॉइंट ले, ले लेने होते हैं, ठीक है। पी से आर तक नहीं होगा, एक बीच में पॉइंट लेना पड़ता है, तो पी क्यू आर, क्योंकि कर्व में है तो एक पॉइंट और ले लेते हैं, तो पी क्यू आर जो वो arc of the circle है। P Q R is called an arc of a circle, ठीक है। अब बात करते हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट chord की। chord क्या होता है? C H O R D, chord. Sorry फिर से मैं लिख लेता हूँ, ऐसा कुछ और कलर रेड लेते हैं, यस, चलिए रेड ठीक रहेगा। Chord देखते हैं, C H O R D, chord क्या होता है? देखिए chord जो वो बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूँ। Chord क्या होता है कि बाउंड्री पर मैं किसी भी बाउंड्री पर मैं कोई दो पॉइंट लिए, एक यहाँ जैसे एक यहाँ जैसे, ठीक है। बाउंड्री पर जो वो कई सारे मैंने पॉइंट लिए, जैसे मान लो ये कई सारे पॉइंट लिए मैंने, ठीक है, इसके नाम भी दे देता हूँ, ए ए बी मान लिया मैंने, सी ए डी मान लिया, ए ई मान लिया, ए एफ मान लिया, ए जी मान लिया, ए एम मान लिया, ए ओ मान लिया, ठीक, कई सारे पॉइंट मैंने बाउंड्री पर लिए। अगर मैं बाउंड्री पर जो पॉइंट मैंने लिए उनको आपस में मिला देता हूँ, जैसे आ, जैसे ए से मैंने एफ को मिला दिया, जैसे मैंने सी से जी को मिला दिया, जैसे बी से मैंने एम को मिला दिया, ओ से मैंने डी को मिला दिया, ओ से मैंने सी को मिला दिया, ओ से मैंने ए को मिला दिया, ओ से मैंने ई एफ को मिला दिया, ई को मिला दिया, ठीक है। तो ये सारे जो वो जैसे ए से ओ तक जो वो ए क्या कहलाएगा, ये सारे chord है, ये सारे chord है। देखिए ए से ओ तक जो वो हमारे पास chord है। अब आपको यहाँ पे जो वो एक बात बहुत इंपॉर्टेंट मैं बता रहा हूँ कि सबसे बड़ा chord कौन सा होगा। इसको आप ऐसे समझिए जैसे एक circle बना है पहले से ही, तो ए जो वो एक chord है, ए chord ए है, ए हो गया, ठीक है। ए से बी तक मान लिया मैंने ए पहले वाला, और ए मान लिया मैंने सी से डी तक। एक और chord मैंने बना दिया डी ई एफ जी जो भी, ठीक है, एफ जी मान लिया। यहाँ जैसे सेंटर है इसका, ठीक है। एक chord मैंने ये बना बना लिया, एक chord, कई सारे chord मैं बना सकता हूँ क्योंकि कई सारे पॉइंट हैं बाउंड्री पर, ठीक है। circumference में कई सारे पॉइंट हैं, इसका मतलब है कई सारे जैसे हम लोग जो वो radius बना सकते हैं, वैसे ही जो वो कई सारे chord भी हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। तो कई सारे ड्रॉ कर सकते हैं, वो भी इन्फिनाइट हो जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि सबसे बड़ा लॉन्गेस्ट chord, सबसे बड़ा chord जो वो कौन सा होगा। तो आप देख रहे होंगे अगर बीच में से जैसे ऊपर से जैसे बनाया तो ये बीच वो सबसे छोटा दिखाई दे रहा है, अगर मैं एक और बनाऊँ तो ये सबसे छोटा होगा। अगर कोई chord जो वो सेंटर से होता हुआ जाए तो वो जो वो सबसे बड़ा chord होता है। अब हमने पहले पढ़ा था कि सेंटर से होता हुआ जाएगा तो वो तो diameter होता है, तो diameter ही सबसे बड़ा जो वो chord होता है, ठीक है। Diameter is the longest chord of the circle, ठीक है। ये बात आपको याद रखनी है, हमेशा याद रखना है। इससे रिलेटेड जो वो क्वेश्चन कई सारे बनते हैं कि सबसे बड़ा chord कौन सा होता है, तो यहाँ पे जो वो एफ जी जो वो हमारे पास एक diameter भी है और लॉन्गेस्ट chord भी है circle का। Diameter is the longest chord of the circle, ठीक है। तो I hope आप समझ गए होंगे, बस इतना आपको पता होना चाहिए। हाँ, एक और छोटी सी बात, सेमी circle क्या होता है? सेमी का मतलब है आधा, आधा circle अगर मैं इसको ऐसे काट दूं, ठीक है, आधा काट दिया मैंने ऐसे, तो आधा इसको काट दिया तो इसका मतलब है कि हाफ circle बन गया, ठीक है, हाफ circle बन गया। अगर मैं इसी को देखूं, इसी की इसकी बाउंड्री को देखूं सिर्फ, तो अगर मैं एक और जैसे इसको मैं कुछ और कलर से ब्लैक से ले लेता हूँ, जैसे आधा मैंने जो वो इसको ग्रीन से कर लिया और आधा मैं ब्लैक से कर लिया, ठीक है। तो इनकी जो बाउंड्री आपको दिखाई दे रही होगी वो जो वो सेम है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक और diameter तो सेम है, दोनों का diameter जो इक्वल ही है, ठीक है, क्योंकि ये circle एक ही है। तो इसका मतलब है कि two semi circle are of equal length. यहाँ पे इक्वल लेंथ की मैं बात कर रहा हूँ कि ये जो बाउंड्री है इसकी वो लेंथ में बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़े से circumference के बारे में कि circumference कैसे निकाला जाए, ठीक है। जैसे जैसे आप बड़ी क्लासेस में जाओगे तो वहाँ पे जो वो एक फार्मूला आपको मिलेगा टू पाई आर, फिर आपको पाई की वैल्यू पता होनी चाहिए वहाँ पे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, इसकी जो वो डेसिमल में पॉइंट वैल्यू पता होनी चाहिए three point one four one five five two nine two six five, ठीक है। ये आपको पता होनी चाहिए, टू डिजिट तक पता हो मैक्सिमम, बस ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो लेकिन आपको जो वो अभी पाई के बारे में पता नहीं है, आप बड़ी क्लासेस में सीखेंगे, अभी सिक्स सेवन्थ में सीखेंगे कि पाई क्या होता है, तभी जो आप diameter निकाल पाओगे। लेकिन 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 जो वो आपने अभी जो वो अगर पूछा जाए कि circumference कैसे निकालना है, जैसे मान लो radius जो वो पाँच सेंटीमीटर है तो इसका diameter जो वो कितना हो गया टोटल टेन सेंटीमीटर इसका diameter हो गया। अब आपको बोला कि आप जो वो क्या करिए कि इसका circumference निकालिए। circumference का मतलब है किसी एक पॉइंट से जो वो ये सारी डिस्टेंस कितनी होगी। अब अगर circle बना है तो radius तो हम स्केल से निकाल सकते हैं। अब स्केल ऐसे तो नहीं होगा circle में, ऐसे जो वो circumference तो नहीं होगा सर, मतलब कि ऐसे कर्व में तो हमारा स्केल होता नहीं है। तो इस circumference को कैसे मेजर किया जाए, कैसे नापा जाए इसको, ठीक है। तो इसके लिए जो वो आपके पास एक ट्रिक मैं आपको बताता हूँ, आपने वैसे ही करना है, वैसे ही जो आपको यहाँ पे बताया गया है। आपने जो वो एक थ्रेड लेना है, ये जो वो एक अप्रोक्सीमेट निकलेगी वैल्यू, ठीक है, अप्रोक्सीमेट मतलब लगभग इतनी होगी, ठीक है। जैसे मान लो ये पाँच सेंटीमीटर वाला एक circle बनाया आपने, पाँच सेंटीमीटर जो अपनी पहले देखा कि स्केल में पाँच सेंटीमीटर कितना होता है, फिर जो पाँच सेंटीमीटर जो अपनी कंपास को जो वो नीडल और जो पेंसिल की जो नोक है उसको रखा, पाँच सेंटीमीटर तक फिक्स कर लिया उसको, फिर जो वो कहीं पे जो वो सेंटर लिया और यहाँ पे पाँच सेंटीमीटर वाला आपने circle लगाया, पाँच सेंटीमीटर वाला जैसे circle लगाया तो पाँच लिख लिया, ऐसे पाँच सेंटीमीटर जो वो आपने radius, ठीक है, radius पाँच सेंटीमीटर। अगर आपको बोला जाए कि पाँच सेंटीमीटर वाला जो वो आप circle बनाइए तो इसका मतलब है कि वो पाँच सेंटीमीटर क्या बोल रहा हो, radius बोल रहा है वो पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे जो वो इसने radius वाला एक circle बना दिया पाँच सेंटीमीटर वाला। अब इसने बोला कि आप जो वो क्या करिए इसकी circumference, circumference का मतलब है सारी बाउंड्री जो वो कितनी सेंटीमीटर है। अब स्केल से नहीं नापा जा सकता इसको, तो आप क्या करिए, आपके पास जो वो एक छोटी सी जैसे जो पिन होती है, ठीक है, पिन होगी आपके पास दो तीन पिन, या आप ऐसे भी कर सकते हैं बिना पिन से भी। वैसे पिन आपके पास थोड़ी सी अगर घर में हो तो अच्छा रहेगा। जैसे सुई होती है, सुई, ठीक है, छोटी सी सुई ले लें या दो तीन सुई ले सकते हैं या छोटी छोटी पिन ले सकते हैं, ठीक है। आपने जैसे ही circle बनाया तो जैसे मैंने यहाँ पे जो वो एक पिन लगा ली, यहाँ जैसे एक पिन लगा ली, यहाँ जैसे एक पिन लगा ली, यहाँ पे लगा ली, यहाँ पे लगा ली, यहाँ पे लगा ली, यहाँ पे लगा ली। जैसे मैं यहाँ पर जो वो एक थ्रेड रखा मैंने, अब मैं थ्रेड लूँगा एक वाइट जैसा या जो मर्जी थ्रेड ले लो, यहाँ से जो वो हमें ऐसे ऐसे जो वो उस थ्रेड को रखा ऐसे ऐसे इस बाउंड्री पर ही, ठीक है, बाउंड्री से बाहर ना जाए, ठीक है, थोड़ा सा बाहर आगे पीछे हो सकता है क्योंकि इसकी बाउंड्री जो आप लोग एक अप्रोक्सीमेट निकाल रहे हैं, पूरी एग्जैक्ट तो हम लोग जो वो पाई की वैल्यू से भी नहीं निकाल पाएंगे एग्जैक्ट, जो मैं बोल रहा हूँ अभी ट्वेंटी टू पॉइंट सेवन जो आपको फार्मूला मिलेगा आगे वाले क्लासेस में, उससे भी जो वो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं निकाली जा सकती है वैसे तो। तो आपको इससे तो आपने बोलना है कि एक अप्रोक्सीमेट हम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो देखिए, तो देखिए ऐसे यहाँ पे पिन रखी, यहाँ पे पिन रखी, यहाँ पे, या दो तीन पिन से काम चल पड़ेगा या दो, दो पिन से भी चल पड़ेगा वैसे। तो आपने यहाँ से थ्रेड को पकड़ना है, ऐसे ऐसे उसको बाउंड्री के ऊपर रखना है, फिर जो वो यहाँ पर जो वो आपने निशान लगाना है कि यहाँ तक जो वो इतना जो वो इसकी लेंथ है, ठीक है। फिर जो वो जितना भी आ रहा है उसको काट दे या आप निशान लगा लें अपने थ्रेड पर जो वो कहाँ जैसे आ रहा है, कहाँ जैसे मिल रहा है, फिर से वहाँ पे, ठीक है। फिर उसको जो वो ओपन करें, जैसे ये थ्रेड है तो इतना जैसा आ रहा है, जैसे मान लो यहाँ पर मैंने रखा था यहाँ पे ए पॉइंट, फिर जो वो मैंने जैसे ही थ्रेड को देखा तो ये बी पॉइंट है, तो ए इसका ए पॉइंट है और ए इसका बी पॉइंट है। फिर मैंने इसको बिल्कुल स्ट्रेट रख दिया थ्रेड को, और थ्रेड को जो वो मैं ऐसे मेजर करूँगा इसको स्केल से। तो जैसे मैंने स्केल से मेजर किया तो मान लो ए आ गया फिफ्टीन सेंटीमीटर, ठीक है, मान लो फिफ्टीन सेंटीमीटर आ गया, तो फिफ्टीन सेंटीमीटर आपकी circumference होगी, ठीक है, फिफ्टीन सेंटीमीटर आपकी circumference होगी। और ये जो प्रैक्टिकल मैंने अभी बताया आपको, ये आपने करना भी है क्योंकि थर्ड क्वेश्चन जो वो इसी से रिलेटेड है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया, सिक्सटीन मिनट का हो गया, लेकिन आपने जो वो अच्छे से पूरा देखना है, एक बार समझना है तो फिर से देखिए एक बार, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है name the centre of the circle, तो सेंटर तो यहाँ पे पी दिखाई दे रहा है, तो आंसर हो जाएगा पी, ये तो सिंपल था, ठीक है। आपने इसको जो वो बुक पर नहीं लिखना है, आपने कॉपी पर ही लिखना है। बुक पर आप लिखना चाहो तो जैसे मैंने यहाँ पे कुछ जो वो लिख दी है, तो आप ऐसे ही जो वो सर कच्ची पेंसिल से लिख सकते हैं। जैसे जैसे आप वीडियो देखते हैं तो आप भी जो वो साथ साथ में कच्ची पेंसिल से बुक को फिल कर सकते हैं। वैसे आप फिल करने के लिए नहीं है तो आप जो वो कॉपी पर ही करें इसको बाद में आप थोड़ा सा आप ऐसे ही आइडिया, मतलब कि आपको आइडिया हो जाएगा कि कैसे कैसे लिखना है, तो थोड़ा सा लिख सकते हैं वैसे, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, नेम diameter रेडियाई। रेडियाई क्या लिखा है यहाँ पे, हमने तो radius की बात की थी, तो रेडियाई क्या होता है? रेडियाई इसने बोला क्योंकि यहाँ पे कई सारे रेडियाई है। देखो इस circle में बात कर रहा है, ठीक है, इस circle की बात कर रहा है, तो यहाँ से ए से पी तक भी एक radius है, पी से बी तक एक, एक, एक दिखाई दे रहा है, पी से एस तक भी है और एस से आर तक भी एक radius है। तो ये सारे radius हैं, ये पी से क्यू तक भी है, ठीक है, ये सारे radius है। तो सारे radius, एक radius, एक radius हो तो radius ही बोलेंगे, जब एक से ज़्यादा हो जाए तो वहाँ पे रेडियाई बोल देंगे। जैसे हम बोलते हैं ना बॉय, तो बॉय जो वो एक होता है, अगर हम यहाँ पे जो वो बॉयज़ बोलेंगे तो बॉयज़ वो एक से ज़्यादा हो जाए तो बॉयज़ बोलेंगे। तो वैसे यहाँ पे radius है तो एक ही है, अगर रेडियाई है तो समझ लो कि एक से ज़्यादा होंगे। तो इसने बोला रेडियाई के नाम लिखो। फिर chord बोला इसने, तो chord, कॉर्ड्स बोला है, ऐसा लगा इसका मतलब है chord भी एक से ज़्यादा होंगे, ठीक है, chord भी एक से ज़्यादा होंगे, ठीक है। अब देखिए diameter क्या है, diameter जो वो सेंटर से होती हुई कितने लाइन्स है, तो एक तो ए से बी तक है, एक जो वो आर से एस तक है, तो ए बी और आर, आर एस होगी, ठीक है। अब रेडियाई देखते हैं, रेडियाई देखिए इसमें रेडियाई, रेडियाई यस, रेडियाई जो वो यहाँ पे अगर पी से आर तक अगर, अगर मैं बोलूँ तो एक radius ही है पी से आर तक, या पी से आर बोलो या आर से पी बोलो, बात एक ही है, ठीक है। पी से बी तक भी है एक, तो पी से बी तक या पी बी जो भी बोलिए, ठीक है। एक जो वो पी से एस तक है, एक पी से क्यू तक है, ए, ए से पी तक है, ठीक है। तो आप जो वो यहाँ पे कितने पांच जो वो शायद radius है, तो आप देखिए इन सभी को लिखिए। फिर जो वो chord लिखा है, chord क्या होता है, Chord जो वो क्या होता है कि एक तो सबसे बड़ा chord जो वो diameter ही होगा। इसका मतलब ये है कि जो हमने diameter बनाए हैं यहाँ पे, जो हमने diameter, देखिए यहाँ पे मैंने diameter नहीं, नहीं लिखा गलती से, आप लिख लीजिएगा यहाँ पे diameter, ठीक है। ए से आर तक जो भी बाउंड्री टू बाउंड्री जो भी लाइन्स है वो जो वो diameter होगा, मतलब कि जितने भी यहाँ पे बाउंड्री टू बाउंड्री होने चाहिए, लेकिन सेंटर तक खत्म होगी लाइन तो वो radius होगा, ठीक है, बाउंड्री से बाउंड्री तक। तो ए से आर तक हो गया एक, तो ए से आर तक तो लिख दिया है, एक एस से बी तक भी है तो एस से बी भी मैंने लिख दिया है यहाँ पे। लेकिन जो बड़ा डायम जो diameter है वो भी तो chord होगा सबसे बड़ा, तो वो जो diameter हमने लिखे हैं, जो यहाँ पे diameter लिखे हैं वो भी यहाँ पे आ जाएंगे ए बी और आर एस भी यहाँ पे लिखना है आपने, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा chord जो वो diameter ही होता है, तो diameter को हम लोग chord बोल सकते हैं, ठीक है, लेकिन सभी chord जो वो diameter नहीं हो सकते, ठीक है, सभी chord diameter नहीं हो सकते, लेकिन हर एक diameter जो वो हमारा chord कहलाएगा, ठीक है। इसका मतलब है कि diameter भी यहाँ पे आपने लिखने थे सभी, ठीक है, मतलब कि दो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं, ये दो भी इसमें आ जाएंगे, चार हो जाएंगे, ठीक है, फोर होंगे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट आने वाला है, इसको आपने प्रैक्टिकली करना है और इसका पिक भी लेकर के भेजना है कि आपने कैसे कैसे किया। जैसे circle बनाया आपने एक बड़ा जैसा, फिर आपने देखा कि radius कितना radius का आपने circle बनाया है, फिर जो वो पिन आपने लगाई, पिन में जो वो थ्रेड रखा, कैसे आपने इसको मेजर किया, तो वो जो पिन लगी हुई होनी चाहिए, थ्रेड जो वो आपके पास ऐसे circle circumference पर रखा हुआ, बाउंड्री पर रखा हुआ होना चाहिए। फिर जो आपने एक फोटो लेना है और सेंड करना है, ठीक है। ये आपका आज होमवर्क रहेगा और ये दो क्वेश्चन तो ऐसे ही है, आ, इसको तो सभी कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, यही है वो question, the diameter of a circle is seven, diameter of the circle is 7 centimeter, what will be its approximate circumference? Draw a circle of diameter 7 centimeter and measure its circumference with uh, the help of thread. अब देखिए यहाँ पे इसने diameter दे दिया। अब आपको पता है कि जब circle बनाना हो तो हमें तो radius की जरूरत पड़ती है, तो अगर diameter सेवन है तो radius कितना होगा, ठीक है, radius जो वो आधा हो जाएगा, तो radius जो वो यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव हो जाएगा, तो three centimetre five three centimetre, हाँ ठीक है, तीन सेंटीमीटर और पाँच मिलीमीटर, आप ऐसे ले लें इसको, ठीक है, सेंटीमीटर और मिलीमीटर, क्योंकि एक सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर होते हैं, तो आपके पास जो भी स्केल होगा तो उसमें जो वो जो सेंटीमीटर होंगे उसमें उसमें जो वो टेन एक एक सेंटीमीटर, जैसे यहाँ पे एक है, यहाँ पे यहाँ जैसे जो वो दो है, तो एक और दो के बीच में जो ऐसे टेन का जो वो डिवीजन होगा, टेन का डिवीजन होगा, तो आपने जो वो तीन और तीन और आधा और लेना है, तीन तीन पॉइंट पाँच लेना है, तीन सेंटीमीटर और पाँच मिलीमीटर, तो उसको देखिए कितना आ रहा है। फिर जो वो तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का जो वो आपने सेंटीमीटर का आपने circle बनाना है, मतलब कि radius उतनी प्रकार खोलनी है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की, और circle लगाइए जितना मर्जी बड़ा circle बने, ठीक है। बड़े अच्छा सा पेज लीजिए एक, अ, वैसे अगर प्लेन पेज हो, जैसे बिल्कुल कोरा पेज हो, जैसे ड्राइंग पेज होता है, अगर वो हो तो काफ़ी अच्छा रहेगा वैसे।
ठीक है, तो वैसा एक circle बनाए, फिर जो वो आप देखिए इसमें इसमें जो वो इसने पूछा है कि circumference आप बताइए, क्या अप्रॉक्सीमेट वैल्यू बताइए इसकी, तो 3.5 तो ए हो जाएगा, ठीक है। circle आपने बना दिया, फिर जो वो आप इसको जो वो ऐसे पिन लगाइए या जो मर्जी जैसे मर्जी करिए, या थ्रेड ही रख सकते हैं वैसे, अगर पिन नहीं है आपके पास तो थ्रेड रखिए ऐसे, थ्रेड ये एक पॉइंट लीजिए थ्रेड का, बाउंड्री का एक पॉइंट लीजिए, वहाँ से जो वो थ्रेड रखना स्टार्ट करिए बाउंड्री पर और उसी पॉइंट पर जो वो ख़त्म करिए। फिर देखिए कितना आ रहा है वो, कितना लंबा बना है वो, उसको मेजर करिए स्केल से, फिर लिखिए कि कितना आ रहा है अप्रॉक्सीमेट। मुझे पता है कि सेम ही आएगा लगभग, सेम तो नहीं तो थोड़ा सा इंच, सॉरी इंच तो नहीं लेकिन मिलीमीटर का जो वो डिफरेंस आ सकता है थोड़ा सा, ठीक है। तो इसको आपने करना है। फिर आप जो वो सभी जो वो आप बताइए कि circumference कितना होगा इसका। ओके, आज के लिए इतना काफ़ी है। क्वेश्चन नंबर थ्री तक आज कंप्लीट करिए। अगर कोई डाउट हो तो आप लाइव क्लास में पूछ सकते हैं। Okay, thank you and have a nice day.